Nalanda जिला रहुई प्रखंड अंतर्गत सोसदी गाँव के अधूरे विकास और जुड़े कई समस्याओं से परेशान ग्रामीण ने मुख्यमंत्री पर साधा निशाना और कहा कि हम आपको अहंकारी व अपस्वार्थी मुख्यमंत्री चतुर चाचा निर्लज नीतीश कुमार के दोहरेपन के ओछी राजनीति का शिकार हमारा गाँव समाज प्रखंड के विनाश का मुख्य कारण है। हमारे पिता श्री मदन सिंह द्वारा उन्नीस सौ पचासी ईस्वी के विधानसभा चुनाव में किया गया उदारतापूर्ण निस्वार्थ समर्थन ही है, जिसे आज तक चाचा के कुछ बेशरम दलाल चमचों ने बखूबी निभाया। प्रियजनों, इसका विस्तार वर्णन वर्णन हमारे यूट्यूब लिंक पर वर्तमान स्थिति के साथ सचित सचित्र उपलब्ध है। अतः आप कृपालु जनता जनार्दन से विनम्र विनती है कि इसका पूर्ण पड़ताल कर सत असत का निर्णय दे।
सरकार के बारे में हम क्या कहना चाहेंगे? जो वास्तविकता है उसको हमने दर्शाया है। हमारे चाचा अहंकारी अपस्वार्थी हो गए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार निर्लज हैं। तभी तो ऐसा हाल है। देखिए मेरे वीडियो में सब कुछ हमने अवगत कराया है जनता को, समाज को, सरकार को, उसके हर एक तथ्य को सब समझिए कि हमने अवगत कराने का कोशिश किया है कि मेरे साथ क्या व्यवस्था किया गया, क्या दुर्व्यवहार किया गया है। चाचा के दोहरेपन की ओछी राजनीति का शिकार हमारा गाँव, समाज, प्रखंड पूरा है। हर तरह से हम लोग कुचल दिए गए हैं। समाज में लोग इतनी बेमनस्ता है, इतना अपस्वार्थपन भर गया है कि आ, मतलब कि किसी को कुछ सोच ही नहीं, कुछ सोच ही नहीं रहा है कि आगे क्या करना है, नहीं करना है। ऐसा स्थिति है। एकदम पूरा हम लोगों का गाँव का व्यवस्था जर्जर है। न पानी के ढंग से का व्यवस्था है, न सिंचाई का व्यवस्था है, न विद्यालय का व्यवस्था है, न अस्पताल का व्यवस्था है। जो जो नहीं है उसी चीज़ के हमने बारे में बताया बताया इसलिए मुख्यमंत्री पर इसके लिए, इस पर मुख्यमंत्री पर इसलिए है कि मुख्यमंत्री को हमारे पिताजी ने ही नीतीश कुमार को उन्नीस सौ पचासी के विधानसभा चुनाव में समर्थन किया था। हमारे पिताजी प्रतिनिधि थे, लेकिन वो भी प्रतिनिधि थे। उन वो आए मेरे पिताजी के शरण में कि मदन बाबू, मदन भैया जे भी कि हमको समर्थन कर दीजिए। सब लोग आए, समर्थन कर दिए। वो विधायक बने, सांसद बने, मंत्री बने, आज तक मुख्यमंत्री हैं। लेकिन क्या हुआ, क्या आप लोग देख रहे हैं खुद तो प्रत्यक्ष अपनी आँखों से देख सकते हैं सत्य क्या है। बस हमने जब इस सब चीज़ को समझा था, जाना था, तभी से हमने सोलह बरसों से सत्य की बाह पकड़ करके हमने आ, सेवा में हूँ, आज तक सेवा कर रहा हूँ कि इस चीज़ के लिए तो बहुत शक्ति की आवश्यकता होगी, लेकिन अकेले लड़ना है। हमको ये सब चीज़ सब सब कुछ पहले से ही पता था कि ऐसा होने वाला है।
तो हम निश्चिंत भाव से रह रहे थे। अब समय आ गया है कि सारे लोग नाक में दम हो गया है, जिसे कहते हैं ना कि एकदम अंतिम समय आ गया है। तब और तब आवाज़ दिए हैं और आवाज़ आपके मीडिया के द्वारा इसलिए दिए हैं कि आपका मीडिया जनता का नहीं सुनेगा तो क्या करेगा? सबका सरकार का तो सुनाता ही है, लेकिन अब जनता का भी सोच सुनिए। इसीलिए हमने सत्य को बोल के समझ के जिस तरह से भी हुआ है प्रसारित करने का कोशिश किया हूँ, जिससे सरकार यह बात को समझे और अवगत हो कि नहीं, वास्तविकता यही है कि हाँ, मुख्यमंत्री होते हुए, यह मंत्री होते हुए भी नीतीश कुमार कुछ नहीं किए। अरे हमारे पिता लिए करते तो कुछ लगता कि नहीं किए, गांव समाज के लिए भी करते तो लगता कुछ किए, लेकिन आज तक कभी कुछ नहीं किए। हम इतने जानता हूँ। रोड बन जाने से कुछ नहीं होगा, लेकिन व्यवस्था यहाँ न खेती का, सिंचाई का है, न अस्पताल, कुछ नहीं है।